आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स मुंबई से सटे घाट कोपल में शुक्रुवार से शनिवार की रात असरफा इलाके में रहने वाले लोगों के साथ एक अजीब घटना हुई है यहाँ पानी की सप्लाइ के लिए बिची 72 इंच की पाइपलाइन अचानक से फट गई पाइपलाइन उस दोरान फटी जब लोग अपने घरों में सो रहे थे पानी का बहाओ इतना तेज था कि देखते ही देखते पानी इलाके में मौझूद दुकान, गली और घरों में भर गया दरसल असरफा इलाके में पानी की सप्लाइ के लिए 72 इंच की पाइपलाइन बिचाई जाती है जो कि शुक्रुवार से शनिवार की रातिये पाइप फट गया प्रेशर इतना तेज था कि 10 फीट तक की उच्चाई तक पानी उच्छल रहा था घटना के दोरान इलाके के लोग घरों में सो रहे थे धीरे धीरे ये पानी उनके मकानों में घुसने लगा थानिय लोगों ने कहा कि तुरंट इसकी जानकारी बीएमसी आफिस में दी गई इसके बार भी बीएमसी के ओर से कोई भी अधिकारी या फिर कर्मचारी मौके पर नहीं पहुचा थानिय लोगों ने इस घटना का जिम्मेदार बीएमसी को ठहराया है झाल का लोगों ने इस को एक रहरा है